में गलवान गहाटी में शहीद हुए अपने वीर जवानों को भी पुनह स्रद्धाजली अर्पित करता हूँ इन में पूरत से पस्चिन से उत्तर से दक्षिन से देश के हर कोने के बीर अपना शौर्य दिखाते थे कि उनके पराकरम कि उनके सिहनात से धर्ती अब भी उनका जैकारा कर रही है आज हर देश वाजी का सीर्थ आपके सामने अपने देश के भी सेनिकों के सामने आदर पुर्वक नतमस्तक होकर के नमन खरता है आज हर भार्थिय की छाती आपकी बीरता और पराकरम से फुली हुई है साथियों सिंदू के आशिरवाद से ये धर्ती पुन्य हुई है बीर सपुतों के शावरी और पराकरम की गाताओं को ये धर्ती अपने आप में समेटे हुए लेख लग्दाव से लेकर करगील और सियाचिन तक रेजांगला की परफिली चोटियां से लेकर गलवान गाटी के ठंडे पानी की धारा तक हर चोटी हर पहाड हर जर्रा जर्रा हर कंगड पत्थर भार्तिय सैनिकों के पराकरम की गवाही देते हैं कि फोटिन कोर की जावाजी के किस्से तो हर तरफ है तुर्या ने आपका अदम में साहत देखा है जाना है आपकी शौर्य गाथा है गर्ण गर्ण में गुंज रही है और भारत माता के दुश्मनों ने आपकी फायर आपकी फायर वो यह देखी है और आपकी फ्यूरी भी साथियों लद्दा का तो यह पूरा हिस्सा यह भारत का मस्तक है 130 करोर भारतियों के मान सम्मान का प्रतीक है यह भूमी भारत के लिए सर्वस्वत्याग करने के लिए हमेशां तयार रहने वाले राष्ट भक्तों की धर्ती है इस धर्ती ने कुशत बगुला रिंग पुछे जैसे महान राष्ट भक्त देश को दिये है यह रिंग पुछे जी ही उनीके फैरंट जिनोंने दुश्बन के नापाग इरादों में स्थानिया लोगों को लामबंद किया रिंग पुछे के गुवाई में यहां अलगाओ पंदा करने की हर साजीश को लग्दाग की राष्ट भक्त जनता ने नाकाम किया यह विनी के प्रेरख प्रयासों का परणाम था कि देश को भारतिय सेना को लग्दाग स्काउट नाम से इंफंट्री रेजिमेंट बनाने का प्रेरणा मिली आज लग्दा के लोग हर स्तर पर चाहे वो सेना हो या सामान्य नागरिक के कर्तक रहो राश को ससक्त करने के लिए अदभूत योगदान दे रहे हैं साथियों हमारी यहां तहां जाता है खडगेन आक्रम्य बंजी तहां खडगेन आक्रम्य बुन्जी तहां वीर भोग्या वसुंद्रा यानी वीर अपने सस्त्र की ताकत से ही धर्ती की मात्र भूमी की रक्षा करते हैं यह धर्ती वीर भोग्या है वीरों के लिए हैं इसकी रक्षा सुरक्षा तो हमारा समर्थ और सामर्थ हमारा संकल्प हिमाले जितना ही ऊंचा है यह सामर्थ और यह संकल्प में इस समय आपकी आँखों में मैं देख सकता हूं आपके चहरों पर यह साब साब नजर आता है आप उसी धर्ती के वीर है जिसमें हजारों वर्सों से अनेतों आकरांताओं के हम लोग को अत्याचारों का मुहतोर जवाब दिया है हम और यह हमारी पहचान है हम वो लोग है जो बांसुरी धारी कृष्ण की पूजा करते हैं तो हम वही लोग हैं जो सुदर्शन चक्रधारी कृष्ण को व्यादर्शमान करके चलते हैं इसी प्रेंड़ा से हर आकर्मन के बाद भारत और शसक्तव करूबरा है साथियों राष्ट की दुनिया की मानवता की प्रगति के लिए शांती और मित्रता हर कोई श्विकार करता है हर कोई मानता है बहुत जरूरी है लेकिन हम ये भी जानते हैं कि शांती निर्वल कभी नहीं ला सकता कमजोर शांती की पहल नहीं कर सकता कि वीरता ही शांती की पूर्व शर्ट होती है भारत आज जल थल नर्ब और अंत्रिक्स तक अगर अपनी ताकत बढ़ा रहा है तो उसके पीछे का लक्ष्य मानव कल्यान ही है भारत आज आदुनिक अस्त्रत सस्त्र का निर्वार कर रहा है दुनिया के आदुनिक से आदुनिक तक्नीक भारत की सेना के लिए ला रहे हैं तो उसके पीछे की भावना भी यही है भारत अगर आदुनिक इंफास्त्रत का निर्वार तेजी से कर रहा है तो उसके पीछे का संदेज भी यही है विश्व उद्व को अगर हम याद करें विश्व उद्व हो या पिर शांती की बात जब भी जबरत पड़ी है विश्व ने हमारे वीनों का प्राक्रम भी देखा है और विश्व सांती के उनके प्रयासों को मैसूस भी किया है हमने हमेशा मानवता की इंसान युक्त की हुमेनिटी की रक्षा और सुरक्षा के लिए काम किया है जीवन खपाया है आप सभी भारत के इसी लक्ष को भारत की इसी परंपरा को भारत की इस मही महान सत्कृति को सापिक करने वाले अगवा लीडर हो साथियों महान संत तिर्वल्वर्जी ने सैंक्लो वर्ष कुर्व कहा था मारा मानं मांडः वड़ी चेलव तेकुम येना नानगे येमं पड़ाई कहा यानी शावर्य सम्मान मर्यादा पुन्न व्यहवार की परंपरा और विश्वसनियता ये चार गूं किसी भी देश की सेना का प्रतिविंब होते हैं बारत की सेना ये हमेशा से इसी मार्ग पर चली है साथियों विस्तारबाद का यूग समय अत्त हो चुका है ये यूग विकासवाद का है तेजी से बदलते हुए समय में विकासवाद ही प्रासंगिक है विकासवाद के लिए ही आउसर है और विकासवाद ही बविश्य का आधार भी है बीती शतारद्यों ने बीती शतारद्यों में विस्तारबाद ने ही मानवता का सबसे ज़्यादा हित्या मानवता को विनास करने का प्रयास किया विस्तारबाद की जीत जब किसी पर सवार हो हुए है उसने हमेशा विश्व शांती के सामने खत्रा पैदा किया और साथ यो ये न भुले इत्यास गवाह है कि ऐसी ताकते मिट गई है या मुड़ने के लिए मजबूर हो गई है विश्व का हमेशा यही अनुभाव रहा है और इसी अनुभाव के आधार पर अब इस बार फिर से पूरे विश्व ने विस्तारबाद के खिलाब मन बना लिया है आज विश्व विकास वात को समर्क्वीत है और विकास की खुली स्परधाता स्वागत कर रहा है साथियों जब जब मैं राष्ट रक्षा से जुड़े किसी नीड़े के बारे में सोचता हूं तो मैं सबसे पहले दो माताओं का समर्ण करता हूं जब भी मैं राष्ट रक्षा के विशे में सोचता हूं तो मैं सबसे पहले दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता जब मैं दो माताओं का स्मरण करता हूँ पहली हम सभी की भारत माता और दूसरी वेबीर माताएं दूसरी विवीर माताएं जिनोंने आप जैसे प्रवाग पराक्रमी योद्धाओं को जन्म दिया है मैं उन दो माताओं का समरण करता हूँ मेरे नेरे की कसोटी यही है इसी कसोटी पर चलते हुए आपके सम्मान, आपके परिवार के सम्मान और भारत माता की सुरक्षा को देश सर्वोच प्रात्विक्ता देता है सेनाओं के लिए आधुनिक अतियार हो या आपके लिए जरूरी साजो सामान इन सभी पर हम बहुत ज्यान देते रहे हैं अब देश में बार्डर इंफ्रास्ट्रक्टर पर खर्च करीब करीब तीन गुनात कर दिया गया जा इससे बार्डर इरिया बार्डर इरिया डेवलप्मेंट और सीमा पर सडके पूल बनाने का काम भी बहुत तेजी से हुआ है इसका एक बहुत बड़ा लाग यह भी हुआ है कि अब आग कि तक सामान भी कम समय में पहुंचता है साथियों सेनाओं में बहतर समन्वय के लिए लब्मे समय से जिसकी आशा थी वो चीफ आप डिफेंस टाप के पत्का गठन करे की बात हो या फिर नेशनल वार मेमोरियल का निर्वान वन रैंक वन पेंशन का फैसला हो या फिर आपके परिवार की देखरेस से लेकर सिख्षा तक की शही व्यवस्ता के लिए लगातार काम देश आज हर स्तर पर अपनी सेनाओं और सैनी को को मजबूत कर रहा है साध्यों भगवान गवत्म बुन्त्य ने कहा है साहस का सम्मंद प्रतिबद्धता से हैं कन्विक्शन से हैं साहस करुणा है साहस कमपेशन है साहस वो है जो हमें मिर्भीक और अडिक होकर सत्त के में पक्ष में खड़े होना सिखाएं साहस वो है जो हमें सही को सही कहने और करने की उर्जा देता है साथियों देश के वीर सपूतों ने गलवान गाटी में जो अदम्य साहस दिखाया वो पराक्रम की पराकास्था है देश को आप पर करव है आप पर नाज है आपके साथ ही हमारे ITBP के जमान हो BSF के साथ ही हो हमारे बियारों और दूसरे संग्षणों के जमान हो मुश्किन हालात में काम कर रहे हैं इंजीनियर हो स्रमीखों आप सभी अदभूत काम कर रहे हैं हर कोई कंदे से कंधा मिला कर मा भारती की रक्षा के लिए माभारती की सेवा में समर्पित है आज आप सभी की महनत से देश अनेत आपदाओं से एक साथ और पूरी दड़ता से लड़ रहा है है आप सभी से प्रेणा लेते हुए हम मिलकर हर पर हर चुनोती पर मुश्किल से मुश्किल चुनोती पर विजय प्रात करते रहे हैं विजय प्रात करते रहेंगे जिस भारत के सामने और हम समने जिस भारत के सपने को लेकर और विशेश रुप से आप सब सरहत पर देश की रक्षा कर रहे हैं हम उस सपने का भारत बनाने के लिए आपके सपनों का भारत बनाने के लिए 130 करोर देश्वासी भी पीछे नहीं रहेंगे यह मैं आज आपको विश्वाद दिलाने आया है हम एक ससत्र और आत्मंदिर भर भारत बनाएंगे बना करके ही रहेंगे और आप से प्रेणा जब मिलती है तो आत्मंदिर भर भारत का संकल्ब भी और ताकत पर हो जाता है मैं फिर एक बार आप सभी का रगे से बहुत पाद अभिननर करता हूं बहुत पाद दनिवाद करता हूं मेरे चांद पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की बन्दे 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 मेरे चांद पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की मेरे चाई बन्दे